Hello friend, welcome back. यहाँ पर जिस वीडियो में नवंबर दो हज़ार बाईस में सबसे ज़्यादा बेची जाने वाली इलेक्ट्रिक टू व्हीलर्स के बारे में आपको जानकारी देने वाले हैं, यानी कि कौन सी कंपनी ने अपनी सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रिक स्कूटर या फिर बाइक की बिक्री नवंबर दो हज़ार बाईस में किया है, उसकी जानकारी आपको मिल जाएगी। क्योंकि हो सकता है कि आप भी इस समय कोई इलेक्ट्रिक स्कूटर या फिर इलेक्ट्रिक बाइक खरीदने की सोच रहे हैं तो किस कंपनी का लेना चाहिए, किसको लोग ज़्यादा खरीदना पसंद करते हैं, ये जानकारी आपको इस वीडियो में देखने को मिल जाएगी। इसके साथ ही आपको ये भी बताऊंगा कि इसके पिछले महीने ये किस पोजीशन पे थी और इस महीने किस पोजीशन आ गई है और इनकी बिक्री में कितने परसेंट की बढ़ोतरी या फिर कमी देखने को मिल रही है। और ये वीडियो आपको सबसे पहले इसी चैनल पे पूरे यूट्यूब पे देखने को मिलेगा। तो ऐसे वीडियो देखने के लिए सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा और वीडियो को एक बार लाइक जरूर कर दीजिएगा। तो यहाँ पे सबसे पहले टेंथ नंबर से स्टार्ट करते हैं। टेंथ नंबर पे बेनेलिंक कंपनी है, जो कि अपने कई सारे मॉडल्स इंडियन मार्केट में इलेक्ट्रिक सेगमेंट में बेचती है। इसके नवंबर दो हज़ार बाईस में टोटल एक हज़ार दो सौ तेरह यानी कि एक हज़ार दो सौ तेरह यूनिट इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की बिक्री हुई है। लेकिन ये पिछले महीने अक्टूबर में नाइन्थ पोजीशन में थी। इस महीने इसकी बिक्री में थोड़ी सी कमी आई है, लगभग चौदह पॉइंट तीन नौ परसेंट की इसकी बिक्री में कमी देखी गई है पिछले महीने के मुकाबले में, इसलिए ये थोड़ी सी पीछे चली गई है। तो इस लिस्ट में जो नाइन्थ नंबर पे है जितेंद्र ईवी है, ये भी अपने कई सारे इलेक्ट्रिक स्कूटर्स इंडियन मार्केट में बेचती है। इसके नवंबर दो हज़ार बाईस में टोटल एक हज़ार दो सौ तिरेपन यानी कि एक हज़ार दो सौ तिरपन यूनिट स्कूटर्स की बिक्री हुई है और ये पिछले महीने टेंथ पोजीशन पर थी, इस महीने एक पोजीशन आगे आ गई है क्योंकि इसके बिक्री में पिछले महीने के मुकाबले में चौदह पॉइंट एक एक परसेंट की बढ़ोतरी देखी गई है। तो इस लिस्ट में जो एट्थ नंबर पे ओकाया ईवी कंपनी है, ये पिछले महीने भी सेम पोजीशन पे थी। इस महीने यानी कि नवंबर दो हज़ार बाईस में टोटल एक हज़ार सात सौ बयासी यानी कि एक हज़ार सात सौ बयासी यूनिट स्कूटर्स की बिक्री हुई है, जबकि पिछले महीने के मुकाबले में छह पॉइंट नौ नौ परसेंट की इसकी बिक्री में कमी देखी गई है। तो इस लिस्ट में सेवेंथ नंबर पे है वो बजाज कंपनी है। बजाज कंपनी अपने इंडियन मार्केट में बजाज चेतक इलेक्ट्रिक स्कूटर को बेचती है और नवंबर दो हज़ार बाईस में टोटल दो हज़ार नौ सौ सत्तासी यानी कि दो हज़ार नौ सौ सतासी यूनिट इलेक्ट्रिक स्कूटर्स की बिक्री की है, जबकि पिछले महीने के मुकाबले में बारह पॉइंट चार आठ परसेंट की इसकी बिक्री में कमी भी देखी गई है। तो इस लिस्ट में जो सिक्स नंबर पे है एथर कंपनी है। एथर एनर्जी भी अपने दो मॉडल्स इलेक्ट्रिक सेगमेंट में बेचती है। ये पिछले महीने फिफ्थ पोजीशन पे थी, इस महीने एक पोजीशन और पीछे चली गई है। इसके नवंबर दो हज़ार बाईस में टोटल सात हज़ार सात सौ इकतालीस यानी कि सात हज़ार सात सौ इकतालीस यूनिट इलेक्ट्रिक स्कूटर्स की बिक्री हुई है, जबकि पिछले महीने के मुकाबले में पाँच पॉइंट सात चार परसेंट की इसकी बिक्री में कमी भी देखी गई है। तो इस लिस्ट में जो फिफ्थ नंबर पे है वो टी वी एस कंपनी है, जो कि आई क्यूब इनके इलेक्ट्रिक स्कूटर इंडियन मार्केट में बेचे जाते हैं। पिछले महीने सिक्स पोजीशन पे थी, इसने एथर कंपनी को पीछे करते हुए एक कदम आगे आ गई है। इसके नवंबर दो हज़ार बाईस में टोटल आठ हज़ार तिहत्तर यानी कि आठ हज़ार तिहत्तर यूनिट इलेक्ट्रिक स्कूटर्स की बिक्री हुई है, जबकि पिछले महीने के मुकाबले में चालीस पॉइंट छह चार परसेंट की इसकी बिक्री में बढ़ोतरी देखी गई है। तो इस कंपनी ने काफ़ी ज़्यादा बिक्री में अपने बढ़ोतरी की है इस महीने पिछले महीने के मुकाबले में। तो इस लिस्ट में जो फोर्थ नंबर पे है हीरो इलेक्ट्रिक कंपनी है। ये हीरो मोटो कॉर्प नहीं है, ये आप ध्यान रखिएगा कि हीरो इलेक्ट्रिक अलग कंपनी है हीरो मोटोकॉर्प की जो इलेक्ट्रिक स्कूटर्स है वो हीरो बीडा के तहत आएगी, लेकिन ये हीरो इलेक्ट्रिक कंपनी है। इसमें कई सारे मॉडल्स अपने बेचती है। इसके नवंबर दो हज़ार बाईस में टोटल नाइन थाउजेंड एट यानी कि नौ हज़ार आठ यूनिट स्कूटर्स की बिक्री की है, जबकि पिछले महीने के मुकाबले में two point nine one percent की इसकी बिक्री में बढ़ोतरी देखी गई है। तो इस लिस्ट में जो थर्ड नंबर पे है ओकिनावा ऑटोटेक कंपनी है। ये कंपनी पिछले महीने सेकंड पोजीशन पे थी, इस महीने थोड़ी सी पीछे आ गई है और इसके नवंबर दो हज़ार बाईस में टोटल नाइन थाउजेंड थर्टी एट यानी कि नौ हज़ार अड़तीस यूनिट स्कूटर्स की बिक्री हुई है, जबकि पिछले महीने के मुकाबले में थर्टी सिक्स परसेंट की इसकी बिक्री में कमी देखी गई है। और इस कंपनी के बिक्री में इन दिनों इतना कमी इसलिए देखा गया है क्योंकि हो सकता है गवर्नमेंट ने सब्सिडी इनके ऊपर बैन कर दिया था, जिसकी वजह से हो सकता है काफ़ी सारे लोगों ने इस महीने इसकी बिक्री ज़्यादा नहीं की है। बाकी जो सेकेंड नंबर पे है एम्पियर कंपनी है, जो कि पिछले महीने थर्ड पोजीशन पे थी, इसने ओकिनावा को पीछे कर दिया इस महीने। इसके नवंबर दो हज़ार बाईस में total twelve thousand two hundred thirty two यानी कि बारह हज़ार दो सौ बत्तीस यूनिट इलेक्ट्रिक स्कूटर्स की बिक्री की है, जबकि पिछले महीने के मुकाबले में twenty three point eight three percent की इसकी बिक्री में बढ़ोतरी भी देखने को मिली है। तो इस लिस्ट में जो पहले नंबर पे है वो पिछले महीने भी पहले नंबर पे थी, आपने शायद गेस भी कर लिया होगा, ओला इलेक्ट्रिक कंपनी है। अपने तीन मॉडल्स इंडियन मार्केट में इन दिनों बेच रही है, जिसमें Ola S one, Ola S one Pro और ओला एस वन एयर आपको देखने को मिल जाती है। इसके नवंबर दो हज़ार बाईस में total sixteen thousand two hundred forty six यानी कि सोलह हज़ार दो सौ छियालीस यूनिट इलेक्ट्रिक स्कूटर्स की बिक्री की है, जबकि पिछले महीने मुकाबले में मात्र पॉइंट सेवन टू परसेंट की इसकी बिक्री में बढ़ोतरी देखी गई है। तो काफ़ी कम ही बढ़ोतरी पिछले महीने के मुकाबले में देखने को मिली है, लेकिन फिर भी ये पहले पोजीशन पे है और काफ़ी अच्छी मात्रा में इसने इलेक्ट्रिक स्कूटर की बिक्री इन दिनों ये कर रही है। तो ये दस वो कंपनी है जो कि इंडियन मार्केट में इन दिनों इलेक्ट्रिक सेगमेंट में अपने इलेक्ट्रिक स्कूटर्स की बिक्री ज़्यादा कर रही है। तो इनमें से किस कंपनी का आपने पिछले महीने इलेक्ट्रिक स्कूटर या फिर बाइक खरीदा, आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रही होगी। तो इस वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दें और चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। Thank you friends, thanks for watching.